और इस बार का अंकराप के सामने आ चुका है आप देख सकते हैं बीजेपी के खाते में 21 से 25 सीटे जाती हुई कॉंग्रेस के खाते में 6 से 10 सीटे जाती हुई आम आदमी पार्टी शायद एक सीट पर अपना खाता कोले अन्ने के खाते में भी 0-2 सीटे जा रही है कुल मिलाकर बीजेपी 20 से 25 के साथ उत्तर गुजरात में अपना दब दबा कायम करती हुई नजर आ रही है कॉंग्रेस पार्टी दूसरो नंबर पर जरूर है लेकिन बीजेपी से बहुत पीछे तो बड़ी बात ये कि उत्तर गुजरात में बीजेपी आगे दक्षन गुजरात की तरह उत्तर गुजरात में भी बीजेपी आगे है अब तक के दोनों रीजन में बीजेपी की बढ़त है